नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है मेरे YouTube channel Gola education point पर। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताऊंगा जिन लोगों ने nvs class 6 का एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्म डाला था, Navodaya Vidyalaya का जो फॉर्म डाला था क्लास 6 के एडमिशन के लिए, उसके जो एडमिट कार्ड हैं वो आ चुके हैं। तो किस तरीके से कैसे डाउनलोड करेंगे वो सारा तरीका मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊँगा। ये देखिए, Navodaya Vidyalaya समिति की ऑफिशियल साइट पर आपको जाना होगा। जब आप इसकी ऑफिशियल साइट पर जाएंगे तो आप लोग देखेंगे कुछ सेकंड के लिए प्रोसेसिंग चलेगी। प्रोसेसिंग चलने के बाद आपके पास इस तरीके का इंटरफेस खुलकर आएगा। जब इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर खुलकर आएगा तो आपको ऊपर दिखाई देगा, ये देखिए आपको दिखाई दे रहा है click here to download admit card for class 6 selection test 2023। इस वाले ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, मैं एक लाइव admit card download करके दिखाऊंगा। अगर फिर भी आप लोगों का एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो, कोई दिक्कत हो, कोई समस्या हो, तो आप मुझे कमेंट्स में बता देना, मैं आपकी जो भी समस्या होगी उसका समाधान कर दूंगा। तो ये जो click here to download admit card वाला ऑप्शन है, इस वाले ऑप्शन पर हमको क्लिक करना होगा। मैं आपको घेरे में करके दिखा दे रहा हूं जिससे आप लोग आसानी से समझ सकें। ये देखिए, मैंने आपको घेरे में करके दिखा दिया। ये वाला जो ऑप्शन है, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। जब इस वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे इस तरह का इंटरफेस आप लोगों के सामने खुलकर आएगा। जब इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पर खुलेगा तो आप देखेंगे इस तरीके, ये देखिए प्रोसेसिंग जो है वो चल रही है। यहाँ पर आप, ये इसकी ऑफिशियल साइट है, यहाँ ऑफिशियल साइट से आपको यहाँ से कोई भी लिंक नहीं मिलेगा, जो आपको डिस्प्ले पर आया था वहीं से आपको लिंक मिलेगा। जब लिंक मिलेगा तो उस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको नई टैब पर लेकर चला जाएगा। जब नई टैब पर लेकर जाएगा तो आप देखेंगे इस तरह का इंटरफेस आप लोगों के सामने आएगा। अब ये जो इसकी साइट है ऑनलाइन एंट्रेंस एग्जाम वाली, वो खुल चुकी है। यहाँ पर नीचे आपको आना होगा स्क्रॉल करते हुए, कैंडिडेट कॉर्नर वाला जो कॉलम है वहाँ पर आप आएंगे तो वहाँ पर आप देखेंगे नीचे आपको दिखाई दे रहा होगा click here for class 6 download admit card. उस वाला जो ऑप्शन है उस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। जब उस वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे, ये देखिए मैंने स्क्रॉल करते हुए नीचे ले आया हूँ, मैं आपको घेरे में करके दिखा दे रहा हूँ। ये जो मैंने आपको ऑप्शन बताया था click here to click here for class 6 download admit card, ये वाला जो ऑप्शन है इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। जब इस वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कुछ सेकंड के लिए प्रोसेसिंग चलेगी। प्रोसेसिंग चलने के बाद आपके पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आएगा। मैं इसको क्लिक करके दिखा दे रहा हूँ, लाइव प्रोसेस करके दिखाऊंगा, मैं एक एडमिट कार्ड डाउनलोड करके भी दिखाऊंगा। ये देखिए इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पर आएगा। यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा, जो आपने फॉर्म भरा था उस समय रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपको मिला था, और आपको डेट ऑफ बर्थ अपनी डालनी होगी।
डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद जो कैप्चा आप लोगों को दिखाई दे रहा है वो कैप्चा यहाँ पर फिल करना होगा और साइन इन वाला ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जब साइन इन पर क्लिक करेंगे इस तरह का इंटरफेस आएगा, click here to download admit card. ये घेरे में मैंने आपको करके दिखाया, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। जब इस वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो एडमिट कार्ड होगा वो डाउनलोड हो जाएगा। ये देखिए मैं इस पर click here to download admit card पर ऑप्शन क्लिक कर दिया। आप नीचे देख सकते हैं डाउनलोडिंग प्रारंभ हो गई है, एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड हो गया है। अब यहाँ से इसको मैं ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए मैंने इस पर क्लिक कर दिया, ये देखिए आप डाउनलोड कर दिया है मैंने। आप यहाँ देख सकते हैं एडमिट कार्ड इस तरीके से आएगा। यहाँ पर नाम, स्टेट दिखाई देगा, डिस्ट्रिक्ट दिखाई देगी, ब्लॉक दिखाई देगा, रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर, नाम, पिताजी का नाम, date of birth, village, mobile number, college जहाँ ये पढ़ते थे, जेंडर, एरिया। और नीचे आप देखेंगे, आप नीचे की तरफ जब स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो नीचे दिखाई देगा exam centre name, centre number and name. यहाँ पर आपको ये देख सकते हैं इनका जो सेंटर है, ये जो कॉलेज यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इस वाले कॉलेज में इनका सेंटर गया है। तो इस तरीके से जो तरीका मैंने आप लोगों को बताया है, या इस तरीके से आप लोग अपना admit card download कर सकते हैं। आप चाहें तो आप इसको प्रिंट कर सकते हैं, चाहें तो आप इसको पीडीएफ बना सकते हैं, जो भी चाहें आप इसको कर सकते हैं। सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट वाला जो कॉलम यहाँ पर दिखाई दे रहा है, यहाँ पर जो बच्चा होगा उसको वहाँ पर साइन करने होंगे, साइन करके लेकर जाना होगा। और आप इसकी कलर प्रति लेकर जाएं जिससे आपको वहाँ पर कोई दिक्कत ना हो। आप अपना आईडी प्रूफ एक साथ में लेकर जाएं, आधार कार्ड है वो आप अपना साथ में लेकर जाएं, जिससे आपको वहाँ पर कोई भी एग्जाम देने में दिक्कत ना हो। ये देख सकते हैं आप, नीचे आपको डेट एंड टाइम भी दिखाई दे रहा होगा। बीस अप्रैल दो हज़ार तेईस, ओ सॉरी उनतीस अप्रैल दो हज़ार तेईस को इनका पेपर होगा। पेपर की जो टाइमिंग रहेगी वो साढ़े ग्यारह से डेढ़ बजे तक होगा, लेकिन रिपोर्टिंग टाइम जो है वो साढ़े दस बजे पहुंचना होगा। तो इस तरीके से आप लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, एग्जाम सेंटर देख सकते हैं, डेट टाइम देख सकते हैं कि कहाँ पर आपका एग्जाम हुआ है और किस दिन वो होगा और किस दिन होगा। तो इस तरीके से आप लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और मैंने आप लोगों को बता दिया कि अगर आप लोगों का एडमिट कार्ड डाउनलोड ना हो, कोई दिक्कत हो, कोई समस्या हो, तो आप मुझे कमेंट्स में बता देना, मैं आपकी जो भी समस्या होगी उसका समाधान कर दूंगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलूंगा मैं एक नई ऑनलाइन फॉर्म संबंधित जानकारी के साथ। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।